हेलो दोस्तों, आज हम एक्स्प्लोर करेंगे लिटिल इंग्लेंड अफ इंडिया नाम से मशूर तमल नाडू के होसूर शहर को होसूर किष्णागिरी जिले में स्थित एक उद्योगिक शहर है यह है पुनियार नादी के तट पर पैंगलोर से 40 किलोमेटर और राज्या की राजधानी चेनई से 306 किलोमेटर की दूरी पर स्थित है वैसे होसूर में कई आटो मोबाइल्स और मेनिफेक्टरिंग उद्योग मोजूद हैं जिसमें टीवियस मोटर्स, अशोक ली लेंड, टाइटन, बाटा शूज, हिंदुस्तान यूनिलिवर, एकसाइड जैसी और भी कई प्रमुक इंडस्ट्रीज के अलावा लगबग 2300 स जहेरोवे निगम शहर के रूप में बनाया गया था और इंडस्ट्रिल सिटी होने के कारण होसूर शहर में काफी लोग बाहर से काम करने के लिए भी आते हैं इस शहर का लिटरेसी रेट लगबग 75% है वहीं जनसंक्या पांचला के करीब है जिसमें 53 परतीशत निवासी प होसूर में तमिल मुख्य भाशा है जो लगबग 50% लोगों दुवारा बोली जाती है जिसके बाद करनड और हिंदी भी बोली जाती है बैंगलोर के पास होने के कारण कई स्टार्ट अप आईटी कंपनियां शुरुवाती दोर में अपने आफिस होसूर शहर में बनाने पर प्रात्मिक्ता देती हैं और अगर बात करें मोसम की तो यहां आम तोर पर साल बर गर्मी की लहरों के साथ एक मद्यम जलवाईयों का मोसम रहता है जिसमें सबसे ठंडा महिना जैनुवेरी और सबसे गरम महिना माई का होता है साथ ही होसूर में पुर्वतर और दक्षिन प गुलाब की खेती भी पड़ी संख्या में की जाती है साथ ही घुमने के लिए होसूर में कुछ खुबसूरत जगह मौजूद हैं जिसमें होगनेकल फॉल्स राजा जै मेमोरियल चोवेश्वरी मंदिर जो निश्चित रूप से आपको यहां आने के लिए आकरशित करते है वहीं बात करें कनेक्टिविटी की तो होसूर शेहरों और कस्बों के साथ ट्रेनों और बसों द्वारा काफी अच्छे से जुड़ा है वैसे जब आप होसूर बस्टेंट पर पैर रखते हैं तो सबसे पहली चीज जो आपका ध्यान खीचती है वह है ताजे बने समोसे की खुश्बू जो की उत्तर भारतिय समोसे के विपरीत चप्टे होते हैं इसके अलावा कुछ अन्य लोक प्रियवेंजन जैसे मसाला पू और फिल्टर कॉफी होसूर में काफी फेमस हैं तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अपने शेहर का वीडियो चैनल पर देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब बटन दबा के अपनी सिटी का नाम हमें जरूर बताएं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और सिटी के साथ चैनल